उत्र पर्देश के हर्दोई में लूट की ताबर तोर वारदातों ने नए S.P. को चुनोती दी है आरोपी लूट की वारदात को अंजाम देकर मोके से फरार हो गए और पुलिस मामले की जार्च में जूटी है जानकारी के उनसार मलावा के कच्चा बीर होर हाईवे पर असला धारी बदमाशों ने ट्रक लीनर वह हेलपर को बंदक बना कर नसले कंपनी का लाखों का माल लूट लिया बताया जा रहा है कि मलावा कस्बे के महमदपूर के पास अंडर पास 54 सी के पास ट्रक में आराम कर रहे ट्रक चालक शहजान और उसी के साथ में राजु शकील जो उसी गाउं के हैं वह भी ट्रक में बैटे हुए थे इसी दुरान लगबग एक दरजन बदमाशों ने असले की नोक पर ट्रक में सवार चालक वकलीनर को बंदक बनाकर ट्रक को कबजे में लेकर बिलगराम शेतर के बिकापूर मोड से के पास से जाकर ट्रक में लदा नसले कम्पनी का 1400 कार्टून माल से लगबग 900 कार्टून माल DCM पर लाद कर फरार हो गए ट्रक चालक शहाजा ने बताया कि रुदरपूर जनपद से नसले कम्पनी का माल लेकर वहेग कटक जारकन जा रहा था इसी दोरान मलावा के महमदपूर के पास गाउं के कुछ लोग रहते हैं जहां आराम करने लगा और इसी दोरान ट्रक को बंदक बना कर असलाधारी बदमाशों ने कबजे में लेकर बिलगराम के विकापूर ले गए जहां DCM लगा कर माल लेकर फरार हो गए गटना की जानकारी पूलिस को दी गई है जिसके बाद CEO बिलगराम शीव राम कुश्वाहा कोतवाल शीव शंकर सिंग बिलगराम कोतवाल अमरजीद सिंग मलावा पहुचकर घटना सल की जाच पड़ताल की गई ASP ग्यानन जे सिंग ने बताया कि घटना की जांच की जारी है उसके भादी मामला पूरा साफ होगा एक ट्रक जिस पे मैगी लदी हुई थी है बरेली के तरफ से उस पे आये उसके ट्राइवर थे हैं उसके दो साती एक क्लीनर और एक ठेकेदार था जो कि मलावा में अपने कमरे पर वो लोग रुके थे रात में खाना खा के वहाँ सोए उसका क्लीनर और दो अन लेवर जो है उस पर ट्रक पे थे उनका ये कहना है कि कुछ लोग आये डीजियम से और उनको बंदक बना लिये और गाड़ी ले जा करके बिलगराम थाना शेतर में गाड़ी पर लदी भी महगी का कुछ अंस उन लोगों ने छीन करके वो लूट करके भाग रहे इस आसे का उन्होंने एक अप्लिकेशन दिय पूरे प्रक्रण की जाच की जा रही है प्रकरण में जो चार पा отвеч लोग महां थे उनकेऑ परस में जो बयान आरे है उनके उली था इन गाड़ी पर ढगा हुआ है उसके मालिक को बलाय गया है वह पूर प्रक्रण की चान मान करके उसमें अपाइप आर दज गिया है करभई A perfect venue for wedding, launching and parties. Raj Gharana and Jyoti Garden, a JBD Banquets Enterprise.